Hello friend, मैं anamika, मेरे किचन में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आलू की tikki बनाने जा रही हूँ। aloo tikki banana बहुत ही आसान है और ये बच्चों को बहुत ही पसंद है। तो अगर ये मेरी आलू की tikki की recipe आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करना मत भूलिए। हम aloo tikki banana शुरू करते हैं। aloo tikki बनाने के लिए हमने जो इंग्रेडिएंट्स लिया है वो है चार आलू, जिसे हमने प्रेशर कुकर में चार सीटी में उबाल लिया है। आलू आपको ज्यादा गलाना नहीं है, अगर ज्यादा गल गया तो उसे फ्रिज में दो घंटा रख के फिर उसे छील सकते हैं। थोड़ा सा हमने ब्रेड क्रम्स लिया है, चार हरी मिर्च को हमने काट लिया है, चावल का आटा लिया है, धनिए पत्ते को हमने बारीक काट लिया है, फ्राई के लिए हमने तेल लिया है, नमक स्वाद अनुसार, लाल मिर्च, अमचूर पाउडर, जीरा पाउडर। अब हम एक बाउल लेंगे और उसमें आलू को डाल देंगे और ये पोटैटो मैशर से इसे अच्छे से मैश कर लेंगे। इस तरीके से पोटैटो को अच्छे से मैश लेंगे। तो ऐसे हम सारे आलू को मैश लेंगे। को अच्छे से मैश लिया है। अब हम इसको हटा लेंगे और इसमें डालेंगे कटी हुई हरी मिर्च। आपको ज्यादा तीखा पसंद है तो एक मिर्च और बढ़ा सकती हैं। इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच जीरा पाउडर। हरी मिर्च डाले हैं तो हम थोड़ा ही लाल मिर्च डालेंगे, तो यहाँ पे हमने आधा चम्मच लाल मिर्च डाला है। इसमें हम एक चम्मच अमचूर पाउडर डालेंगे और हम इसमें धनिया पत्ता थोड़ा ज्यादा ही डालेंगे क्योंकि धनिया पत्ते से आलू में बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। अब हम इसमें चार बड़े चम्मच चावल का आटा डालेंगे। का आटा नहीं है तो चावल को मिक्सर जार में डाल के और पीस के आटा बना सकते हैं। और हम इसमें ब्रेड क्रम्स डालेंगे। तो इसे आप घर पे भी बना सकती हैं, अगर नहीं है तो एक ब्रेड को पानी में भिगा के उसे भी डाल सकती हैं। अब हम डालेंगे इसमें नमक। तो नमक हम अपने स्वाद के अनुसार डालेंगे और सारी सामग्री को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इसे हम हाथ से मिक्स कर ले रहे हैं और इसका एक स्मूथ डो तैयार करना है हमें।
तो ऐसे मैश के हम सारे सामग्री को मिक्स कर लिए हैं और आप देख सकते हैं एक अच्छा सा डो तैयार हो गया है। तो अब हम इसकी tikki banana शुरू करेंगे। हमने तेल लगा लिया है। अब हम आलू में से ऐसे एक बराबर पीसेस लेंगे और ऐसे हाथ से प्रेस करके और एक tikki का शेप दे देंगे। तो आप ये अंगूठे के बीच में tikki को गोल करेंगे तो सारे tikki आपके एक साइज के तैयार होंगे। ऐसे दबाना है और अंगूठे का ऐसे गोल बना के गोल गोल घुमाना है। तो आप देख सकते हैं एकदम परफेक्ट tikki तैयार हुई है। तो ऐसे ही हम सारे tikki को एक लोई के रूप में बनाएंगे, फिर प्रेस करेंगे और ऐसे अंगूठे का राउंड बना के और दबाते हुए शेप तैयार करेंगे। मिक्सचर को हमने इसी तरीके से शेप दे दे के tikki बना लिया है। ऐसे गोल करके और दबाते हुए राउंड शेप दे दिया है। आप किसी भी शेप में tikki तैयार कर सकती हैं, पर हमने ऐसे ही tikki तैयार किया है। अब हम इसे फ्राई करेंगे। tikki को फ्राई करने चलते हैं। तो कढ़ाई में हम तेल गरम कर लिए हैं, उसमें हम एक tikki डाल के चेक करेंगे। अपना तेल गरम हो चुका है, तो इसमें हम धीरे धीरे बाकी के tikki को छोड़ देंगे। एक बार में जितनी tikki आ पाएगी उतना ही हम डालेंगे। तो हम एक साइड से डीप फ्राई कर लेंगे। हम जल्दी नहीं उल्टेंगे, नहीं तो tikki अपनी टूट सकती है। तो आप देख सकते हैं एक साइड से डार्क कलर आ गया है। अब हम सारे tikki को आराम आराम से उलट लेंगे। एक साइड से सेकने में हमें तीन मिनट लगे हैं। अब हम दूसरे साइड से भी ऐसे ही सेक लेंगे। अब हम गैस का फ्लेम थोड़ा स्लो कर लेंगे। देख सकते हैं tikki अपनी दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। तो अब हम इसको छलनी के सहारे किनारे कर लेंगे, जिससे एक्स्ट्रा तेल निकल जाए। और एक प्लेट पे हम किचन पेपर रखेंगे और उस पे एक एक tikki को ऐसे निकाल लेंगे। तो ऐसे ही हम सारे tikki को किनारे करके और तेल को निकलने तक रखेंगे और एक एक tikki को निकाल लेंगे।
हमने सारे tikki को ऐसे ही निकाल लिया है। तो आप देख सकते हैं आलू की क्रिस्पी tikki बनकर तैयार है। अब हम इसे एक से एक सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे। तो आप देखिए कितना क्रिस्पी तैयार हुआ है आलू की tikki. आप इसे ऐसे करके देख सकते हैं। अब हम इसे टोमेटो केचप के साथ सर्व करेंगे।
तो ये अपनी आलू की क्रिस्पी tikki बनकर तैयार हो गई है। इसे आप भी बनाइए और टेस्ट कीजिए। अगर ये मेरी रेसिपी आपको पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर करना मत भूलिए। धन्यवाद।